हालो दोस्तों प्रतिमा जियस एकड़िम पर आप सभी का स्वागत है कि दोस्तों करेंटे फ्र शुरू करते हैं बैस्विक नवाचार सुचकांग यह जोनी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 22 यानि बैस्विक नवाचार सुचकांग 2022 कि बैस्विक नवाचार सुचकांग प्रतिवर्स बैस्विक, बाँदिक, संपदा, संगठन यानि वर्ड, इंट्रिक्ट्छोल परपर्टी, इंडेक्स डवलू आई पियो बैस्विक बहुत्दिक संपदा संगठन के द्वारा जारी किया जाता है यानि कि बैस्विक बहुत्दिक संपदा संगठन के द्वारा बैस्विक नवाचार सुझकांग जारी किया जाता है बाउद्धिक संपदा यानि एक ऐसी प्रापर्टी जो इंटलेक्ट्चुल से संबंधित हो यानि कि दच्छता से संबंधित हो यानि कि एजुकेशन से संबंधित हो किसी नवाचार से संबंधित हो या कोई एक ऐसा डेप्लम्मेंट करना चाहता हो जो तकनीकी रूप से आगे बढ़ाने में सच्छम हो तो ऐसे बैस्विक नवाचार सुचकांग बैस्विक बाउद्धिक संपदा संगठन के द्वारा जारी किया जाता है और यहाँ प्रतिवर्ष जारी होता है 2015 में भारत 81 स्थान पे था उस समय भारत की इस्थिती नवाचार के रूप में इतनी अच्छी नहीं थी जितनी की बरतमान में है अगर किसी भी आधार पर बैस्विक रूप हो या राष्टी अस्तर पे हो आप किसी नवाचार का या कोई इनोवेशन करना चाहते हैं कोई खोज करना चाहते हैं कोई विकास करना चाहते हैं और उसमें राज की भागिदारी जादा है बढ़चर करके है किसी अनुसंधान को ले करके रिसर्च को ले करके तो नवाचार सुजकांक में आपके इस्थती बहतर होगी 2014 में भारत्य जन्ता पार्टी की सरकार बनी और 2014 के बाद मेक इन इंडिया मेक इन इंडिया, स्टार्ट अप, स्टेंड अप, ऐसे कई तमाम प्रकार की योजनाय चलाए गई और उस योजना का परिणाम ये हुआ, कि देश के बिकास में तो युगदान हुआ ही हुआ साथ ही भारत ने 2015 के यह 80वे पाइदान से 2021 में 46वे पाइदान पे पहुँच गया और 2022 में भारत की इस्थती 40वी है यानि कि भारत ने अपने आपको काफी सुधार करते हुए बैस्विक नवचार सुचकांक में एक अच्छी बढ़त हासिल की बिस्व के 132 देशों में भारत ने 2022 में 40वा इस्थान हासिल किया यानि 2015 के बाद 41 रेंख की सुधार किया भारत ने वहीं 2015 के बाद 6 रेंख का सुधार किया भारत ने क्रमसा अपने कारियों में योगदान देते हुए बैस्विक मंच पे अपने आपको इस्थापित किया और यह दिखाया कि हमारे यहां नया अचार नवाचार यानि अनुवेशन के लिए द्वार खुले हुए है बैस्विक नवाचार सुचकांक 2022 22 बैस्विक बौदिक संपदा सुचकां संपदा संगठन के द्वारा जारी किया जाता है यह एक वार्शिक्स इंडेक्स है 2022 में यह पंद्रहावा संसकरण है इस बार भारत को 132 देशों में 40 वा इस्थान प्राप्थ हुआ है 2021 में भारत को 46 यह 46 समय स्थान प्राप्थ था तो ही 2015 में भारत को 81 रेंग प्राप्थ था सिट्जर लेंड लगातार 12 में वर्स सीर्स पर बना हुआ है यानि 229 चार सुषकांक में 12 सालों से सिट्जर लेंड नमबर एक प्राप्थान के काबिज है और आज भी बना हुआ है भारत के पडोसी देश जिसमें चाइना भारत से बहुत आगे है वो मात्र 11 स्थान पे है उसके बाद भारत अन सभी पडोसी देशों से आगे है स्रिलंका जहां 85 स्थान पर है पाकिस्तान 87 स्थान पर है बंगला देश 102 स्थान पर है नेपाल 111 स्थान पर है और मियरमार 116 स्थान पर है यानि अपने पडोसी देशों में भारत के वल चाइना से पीछे है क्योंकि चाइना का 11 स्थान है और भारत का 40 स्थान है तो चाइना भारत से बहुत आगे है और भारत अन अपने पडोसी देशों से आगे है इसका उद्देश है नवाचार और तक्नीकों का सामाजिक वा आर्थिक चुनोतियों ये उन बदलाओं में सामिल करना यानि आर्थिक और सामाजिक चुनोतियों का सामना करते हुए एक नवाचार ये तक्नीकी रूप को बढ़ावा देना अब यहां से प्रस्ण कैसे पूछे जाएंगे यहां से प्रस्ण पूछे जाएंगे कि बैस्विक नवाचार सुचकांग कौन जारी करता है तो बैस्विक नवाचार सुचकांग बैस्विक बाउद्धिक संपदा संगठन के द्वारा जारी होता है यानि वर्ड इंट्रिलेक्चुल प्रापर्टी आर्गनाइजेशन के द्वारा जारी होता है या कितने सालों पे जारी के आता है तो या वारश्चिक रूप से जारी होता है 2022 में कौन सा संस्क्रण है तो 2022 में 15 संस्क्रण है 15 संस्क्रण है भारत का इस्थान 132 देशों में भारत का 40 संस्थान है एक बात भी ध्यान रहे कि 2021 में भारत का इस्थान 46 था वहीं 2015 में भारत का इस्थान 182 था जो 2022 में 40 संस्थान प्राप्थ हुआ है यानि के एक अच्छी सुधार की प्रवित्ती दिख रही है नंबर एक पर कोने सीर्स पर तो सिटूजर लेंड है और याद रहे पिछले 12 वर्सों से यह सीर्स पर बना हुआ है पड़ोसी देशों में चीन का इस्थान 11 है चीन 11 में इस्थान पर है स्रिलंका 85 में इस्थान पर है पाकिस्तान 87 में इस्थान पर है बंगला देश 102 में इस्थान पर है नेपाल 111 में इस्थान पर है वहें पर म्यानमार 116 में इस्थान पर है यानि चाइना, स्रिलंका, पाकिस्तान, बंगला देश, नेपाल और म्यामार जिनमें चाइना से कि भारत पीछे है बाकी अन देशों से हो आगे है इसका उद्देश क्या है? इसका उद्देश है नवाचार तकनीकी एवं सामाजिक आर्थिक चुनोतियों का बदलाओ जब नवाचार का सुचकांक ही है तो इसके उद्देश में इनोबेशन की प्रविड़ती सामिल है यानि कि कोई नवाचार करना, नए-ने खोज करना, नए-ने कारियों को सामिल करना, नए-ने टेकनोलोजी को सामिल करना ये इसका उद्देश होता है अगला पॉइंट है देश की तीसरी वंदे भारत एक्स्प्रेस जब भारत गुलाम था और डलहौजी यहां के गवर्नर थे डलहौजी यहां के गवर्नर थे भारत के 1803 में अठारा सो तिरपन में जो कहानी शुरू हुई थी बंबई से थाढ़े के मत जो ट्रेन चलाया गया था यहनि रिल गाड़ी चलाई गई थी माल ढोने के लिए या सवारी के लिए लेकिन अंतिमलच अंग्रेजों का भारत से कच्चा माल ले जाना था भारत से कच्चा माल ब्रिटेन ले जाना था यानि भारतियों को सस्ते दामों पर उनके उत्पाद को और उनके कच्चे माल को ले जाने के लिए और आवा गमन की सुविधा को बनाने के लिए अठारा सो तिरपन में भारत में रेल गाड़ी चलाए गई थी एक बिद्वान ने कहा भी था कि जिस देश में लोहा मौजूद हो और आप पटरी बना दें रेल की पटरी बना दें उस देश को विक्सित होने से आप नहीं रोक पाएंगे ये अलग बात है कि आज आपका उद्देश कुछ हाओर है इसका मतलब ये हुआ कि जिस समय अंग्रेजों ने रेल गाड़ी सकी संबंधित बिक्सित होने का अबिकास करने के भारत में सती को सोचा पटरीयां बिशाई जाने लगी और जितने निवेशक थे उनको कहा गया रेल गाड़ी सुरू होगी तो भी और नहीं होगी तो भी आपको पाँच प्रतिसत के दर से ब्याज सहित लाभ दिया जाएगा ब्याज सहित लाभ दिया जाएगा ये किसके जेवों से जाना था ये भारत के जेवों से जाना था लेकिन जो निव 1853 में रेल गाड़ी चलने की बात हुई पड़ी बेसिक ही सहीं वो कच्चे माल ले जाना चाहते थे हम गुलाम थे हम एक उनके उपनिवेश थे जाहिड सी बात है हमारा सोचल करते लेकिन आज के डेट में उसी देश में जहां पर कभी एक कच्चे माल के आवा गमान के सुवधा के लिए रेल गाड़ी चलाए गई थी तोरित रूप से सैंड़कों को पहुँचाय जाने के लिए कहीं विद्रो हुआ उसको दबाने के लिए यानि हिंदुस्तानियों पर अत्याचार करने के लिए जिस रेल गाड़ी की निव रखी गई थी उसी हिंदुस्तान में आज हाई स्पीड ट्रेन हाई स्पीड ट्रेन और स्वा निर्मित मैं किन इंडिया के तहट बंदे भारत एक्सप्रेस चलाय जा रहे हैं यह हमारे देश की बिद्धोता कह लिजिए है यह हमारे देश की बेवस्था कह लिजिए जो सकारात्मक रूप से हम आज यहां तक पहुँश पाए हैं हमें लूटा गया हमें प्रतारित किया गया संसाधनों को ले जाया गया लेकिन जिसके निव डलहुजी के समय में पड़ा था आज बिश्व के गिने चुने देशों में टाप थ्री देशों में हम रेलवेशन रचना और आवागमन के साधन में खड़े हो गया करके वो आज के डेट में में किन इंडिया के सन्नचना के तहद खुद हिंदुस्तान में बिक्सित और दोड़ रही है देश की तीसरे बंदे भारत एक्सप्रेस का उदगाटन हाल ही में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया गुजरात में गांधी नगर तो मुंबई गुजरात में गांधी नगर से मुंबई गांधी नगर से मुंबई के मध में गांधी नगर मुंबई बंदे भारत एक्सप्रेस टेन जो इस्थान है वो गुजरात का गांधी नगर है और महाराष्ट का मुंबई है गुजराद की कैप्टल है गांधी नगर और महाराष्ट की कैप्टल है मुंबई और गांधी नगर को मुंबई से जोड़ा गया है तीसरे बंदे भारत एक्स्प्रेस के द्वारा और नाम है गांधी नगर मुंबई बंदे भारत अक्स्प्रेस ट्रेन ये नाम है ट्रेन का और गंतव्य होगा गांधी नगर से मुंबई प्रधानमंती नरेंद्र मोदी जी ने हरी जंडी दिखा करके ट्रेन को रवाना किया यह देश की तीसरी बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन है तो पहली कब चली थी तो पहली बंदे भारत ट्रेन 19 फरवरी 2019 को नई दिल्ली से कानपूर इलहाबाद वारारसी के मार्क पर रवाना गया था यानि नई दिल्ली टू वारारसी और बीच में कानपूर इलहाबाद होते हुए नई दिल्ली से वारारसी बीच में कानपूर और इलहाबाद यानि प्रियाग राज पढ़ना था तो 2019 को 19 फरवरी 2021 को चलाया गया था बंदे भारत ट्रेंज जो है भारत के मेक इन इंडिया अभियान का एक हिस्सा है और उसके परियासों को सफल करने का परियास है मेक इन इंडिया और अपने देश की सम्रिद्धि को आधार दीजिए मेक इन इंडिया के माध्यम से बंदे भारत ट्रेंग को बनाय जाने का इंटिग्रल कोच फैक्ट्री इंटिग्रल कोच फैक्ट्री यह चन्नई में है चन्नई तमिलनाडू की राजधानी है इंटिग्रल कोच फैक्ट्री में 75 यानि 75 बंदे भारत एक्स्प्रेस बनाने का लच्छ रखा गया है यानि इंटिग्रल कोच फैक्ट्री चन्नई ने अगस्त 2023 में टार्गट भी है 75 बंदे भारत ट्रेनों का निर्माड का अरच रखा है यानि अगर 2023 तक भारत को 75 बंदे भारत ट्रेन मिल जाएगा इतना ही नहीं हम और आगे बढ़ चुके हैं देश की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन भी हमारे यहां चले आई जा रही है जो दो रूटों एक तो नहीं दिल्ली से माता बैश्रो देवी यानि कट्रा तक है और दूसरा नहीं दिल्ली से वाणरसी के मद्द यानि दो सेमी हाई स्पीड ट्रेन भी चलाई जा रही है यानि भारत ने वो मुकाम हासिल कर लिया है जहां पर सुरुवात हुआ था एक कच्चे माल की ढूलाई के लिए उसी देश ने एक ऐसा मुकाम हासिल कर लिया है कि इतनी बड़ी आबादी और बेसिक इंफ्राइस्ट्रेक्चर के बावजूद भारत ने सेमी हाई स्पीड ट्रेन तक चलाने में काम्याबी हासिल कर लिया है यहां से प्रस्ण पूछा जाएगा हालही में चर्चा में रहा बंदे भारत एक्सप्रेस जो गुजरात में प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी जी के द्वारा हरी जंडी दिखाकर रवाना किया गया या बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन किस नंबर का है तो तीसरा है दूसरा पुछेगा कहां से कहां तक चलाए जाएगा तो मुंबई से सिरी नगर सिरी नगर नहीं गांधी नगर चाहा गांधी नगर से मुंबई कहलो चाहा मुंबई से गांधी नगर कहलो अगला प्रशन होगा कि पहला बंदे भारत अब जब जब बंदे भारत को स्वामिल किया जाएगा जो पहला होगा वो जरूर आएगा तो 19 फरवरी 2019 को पहला बंदे भारत ट्रेन चलाया गया था कहां से कहां तक नई दिल्ली से वारा रसी तक बाया कानपूर एवम प्रियाग राज यह वाया है जब इसके बीच से भी गुजरेगा है भारत जो बंदे भारत एक्स्प्रेस है यह किसका भाग है तो मेक इंडिया का भाग है मेक इंडिया अब हो सकता है कि यह सब भुला दे और पूछ ले कि मेक इंडिया के शुरुआत कब हुई थी तो याद रहे 2014 में मेक इंडिया के शुरुआत हुई थी और पहली सेमी हाइस्पीड ट्रेन कहां चलाए गई तो पहली हाइस्पीड ट्रेन के दो रूट है दो रूट एक नई दिल्ली नई दिल्ली तो मुख रूट है और नई दिल्ली से एक तरफ है माता बैसरो देवी के लिए है बैसरो देवी और दूसरा है वारारसी तो ये दो रूटों पे सेमी हाइस्पीट ट्रेन भी चलाई जा रही है और बंदे भारत एक्सप्रेस का जो लच्छ है वो कौन कंपनी के पास है किस फैक्टरी के पास तो इंटिग्रल कोच फैक्टरी चन्नई के पास है और लच्छ रखा गया है अगस्त दो हजार तेईस अगस्त दो हजार तेईस लच्छ रखा गया है पचाहत्तर ट्रेन को बनाने की जिन में से तीन बन चुके हैं 72 अभी बाकी है और ये कब तक बन जाएंगे अगस्त दो हजार तेईस तक ये बहात्तरों जो है बंदे भारत एक्सप्रेस टेन बन जाएंगे और भारत की पट लता जी जिस जगह पर 28 सितंबर 1931 को जनमी वो जगह था इंदोर कि इंदोर के मिट्टी से हिंदुस्तान को हर जरूरत पड़ जब हिंदुस्तान बहुत संकट में था 1962 में तब उन्होंने देश को जगाने में और देश के मुराल्टी जो मुराल डाउन हो गया था चायना के हारने के बाद देश के अंदर एक जुनूल लाने में लदा जी का बहुत बड़ा योगदान था उन्होंने ही एक गित गाया था आय मेरे वतन की लोगों जरा आख में भरलो पानी यानि कि एक अपनी सुरिली आवाज से इन्होंने हिंदुस्तान के साथ साथ बैस्विक मंच पे भी कई बार जलोय बिखे रहे थे उन्हीं लता जी के याद में राष्ट्रिय लता मंगेश कर सम्मान का आयोजन कि अगर सम्मान देना प्रारम किया गया आयोजन इन्दौर में हुआ इन्दौर में होने का कई मकसद था क्योंकि लता जी को अब कई प्रकार के सम्मान दे जाने की बात थी जैसे राष्टिये लता मंगेसकर अलंकरन समारों में तीन विभूतियों को यानि 2019 का सैलिंदर सिंग को 2020 का आनंद मिलिंद जी को सैलिंदर सिंग गायक हैं आनंद मिलिंद निदेशक हैं और 2021 का कुमार सानु को ये भी गायक हैं को राष्टिये लता मंगेसकर सम्मान से नवाजा गया और ये आयोजन इन दौर में इसलिए भी किया गया है क्योंकि वहाँ पे इन दौर में ही लता जी का एक प्रतिमा इस्थापित किये जाने की घोसरा की गई है यानि इन दौर में अब स्वर कोकिला का एक प्रतिमा इस्थापित किया जाएगा लता जी के गीत और उनकी इस्मर्तियों को संग्रहित कर इन दौर में एक संग्रहाले भी बनाये जाएगा और संगीत अकादमी और संगीत महा बिद्याले भी प्रारम किया जाएगा साथी साथ इन दौर में संगीत बिद्याले का नाम बदल करके लता मंगेस कर संगीत बिद्याले कर दिया गया है यानि लता जी को जो सम्मान चाहिए वो उनके जन्म भूमी के दौर पे वो सम्मान उन्हें प्राप्त हुआ है बसरते कि उनके रहते हुए सम्मान प्राप्त होता तो साथ कुछ खुसियां उन्हें भी मिलती फिल हाल ठीक है देर से ही सही तो यहां प्रस्ण कैसे पूछे जाएंगे प्रस्ण पूछे जाएंगे कि हाल ही में राष्ट्य लता मंगेस कर प्रुस्कार दिया गया किसे दिया गया तो ध्यान रहे दिया बेसिक 2022 में गया है लेकिन 2022 में 2019 का 2020 का 2021 का तीन साल का सम्मान दिया गया है 2019 का जो सम्मान दिया गया है वो सैलेंदर सिंग को दिया गया है यह गायक है यह गायक है और 2020 का जो सम्मान दिया गया है वो आनन्द मिलिंद को दिया गया है यह क्या है यह निदेशक है और 2021 का जो सम्मान दिया गया है वो कुमार सानू को दिया गया है यह भी गायक है और इन दोर में प्रतिमा इस्थापित किया जाएगा एक संग्रहाले बनवाया जाएगा संगीत अकादमी खोला जाएगा एक महा बिद्याले खोला जाएगा और संगीत विद्याले जो इन दोर में है उसका नाम बदल करके लता मंगेशकर संगीत अकादमी रख दिया गया है लता मंगेशकर संगीत अकादमी रख दिया गया है दोस्तों मैं अपने क्लास के पर समात करता हूँ और आप लोग उसे निवेदन करता हूँ झाल, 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 झाल